गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। तो uttar pathshala में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम डिस्कस करेंगे दोस्तों 28 जून से रिलेटेड उत्तराखंड राज्य के सभी इम्पोर्टेंट current affairs के बारे में। वीडियो अगर पसंद आती है दोस्तों तो लाइक करें, शेयर ज़रूर किया कीजिए दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और जब भी आप चैनल को सब्सक्राइब करें तो उसके सामने बने बेल आइकन को प्रेस किया कीजिए और फिर ऑल नोटिफिकेशन को ऑन किया कीजिए दोस्तों, जिससे कि आपको सभी current affairs की और हमारे चैनल की वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय की परीक्षा के ऊपर, टिहरी डैम के अवशेषों के ऊपर और malpa में बीआरओ ने जो नई सफलता हासिल की है उसके ऊपर, और इसके साथ ही जो भी आज के करंट अफेयर उत्तराखंड से बनते हैं और आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है सभी पर हम चर्चा करेंगे। और साथ ही आज के current affairs नेशनल और इंटरनेशनल भी हमारे चैनल पे अवेलेबल है, तो उन्हें भी जरूर देखिए दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। उत्तराखंड में अब बाजार और मोहल्लों की दुकानों को रात आठ बजे तक खोलने की परमिशन दे दी गई है। तो रात के आठ बजे तक उत्तराखंड में दुकानें खुल सकती हैं। हाँ, जो भी जोन कंटेनमेंट में है, जिनको रिस्क जोन में रखा गया है, उसमें ऐसा नहीं होगा, उनमें पुरानी व्यवस्था बरकरार रहेगी। और बाकी मॉर्निंग वॉक की भी परमिशन दे दी गई है, तो सरकार ने मॉर्निंग वॉक की परमिशन भी दे दी है। और साथ ही सैटरडे संडे का जो दो दिन का लॉकडाउन या दो दिन के लिए जो बंद की व्यवस्था की थी वो भी अब देहरादून में ख़त्म कर दी गई है। चलिए, टिहरी डैम का जलस्तर घटने पर पुरानी टिहरी के अवशेष दिखने लगे हैं। तो टिहरी डैम का जो जल स्तर है, जो Water level है, वो थोड़ा सा कम हो गया है। और ये कम होने से जो उसमें पुरानी टिहरी डूब गई थी उसके जो अवशेष हैं वो दिखने लगे हैं। बात की जाए टिहरी शहर की तो इसको नाम से जाना जाता था त्रिहरि। अब त्रिहरि क्यों? क्योंकि माना जाता है कि जो त्रिदेव हैं, ब्रह्मा, विष्णु और महेश, वो यहाँ स्नान करने आते थे। अब एग्जाम के व्यू से स्कंद पुराण में इसका उल्लेख मिलता है, जो काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। आपसे पूछा जा सकता है कि त्रिहरि नाम का उल्लेख कहाँ मिलता है या फिर ब्रह्मा विष्णु महेश के बारे में कहाँ इनका उल्लेख मिलता है, तो वो है स्कंद पुराण में टिहरी के बारे में अवशेष यानी कि इसके बारे में उल्लेख मिलता है। बात की जाए टिहरी शहर की तो ये 28 दिसंबर 1815 को बनाया गया था। तो टिहरी शहर की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? 28 दिसंबर अठारह पंद्रह को और ये स्थापना की थी सुदर्शन शाह ने। तो सुदर्शन शाह ने 28 दिसंबर 1815 में टिहरी शहर की स्थापना की थी। तो एक ज्योतिष ने तब कहा था कि इस शहर की जो उम्र है वो क्या है, कम होगी। तो देखिए 1965 में तत्कालीन केंद्रीय मंत्री जो थे के राव, इन्होंने क्या किया था, डैम बनाने की घोषणा की थी। 29 जुलाई 2005 को शहर में पानी भरना शुरू हुआ था। 2006 तक लगभग ये फर्स्ट फेज का जो काम है वो यहाँ क्या हो गया था दोस्तों, पूरा हो गया था। तो इस तरीके से टिहरी डैम का जो काम है वो 30 जुलाई 2006 में यहाँ से बिजली का उत्पादन होना शुरू हो गया था। कई जगह पे आपको इसकी ओपनिंग डेट सन 2000 भी देखने के लिए मिल सकती है दोस्तों। तो आपको याद रखना है इसका जो बिजली बनाने का जो मेन काम था वो कब से शुरू हुआ था, 30 जुलाई 2006 से। अब अगर बात की जाए पुराना टिहरी में, तो पुरानी टिहरी में कौन-कौन सी चीज़ें डैम में डूब गई हैं आपको याद रखनी है। एक तो है पुराना राज दरबार, एक है कौशल राज दरबार, रानी निवास महल, श्रीदेव सुमन स्मारक, सेमल तप्पड़, गांधी स्मारक और यहाँ लोकल जो घंटाघर हुआ करता था, स्वामी रामतीर्थ स्मारक। तो ये सभी चीज़ें जो हैं दोस्तों ये पुरानी टिहरी के डूबने के साथ ही डूब गई थी। तो अभी लोकल लोगों ने ये मांग भी की है कि जब जलस्तर घटता है तो यहाँ नौकायान की सुविधा उपलब्ध कराई जाए ताकि जो लोग हैं वो पुराने अवशेषों को नज़दीक से जो है दोस्तों देख पाएँ। चलिए बात की जाए टिहरी डैम की, तो ये हाईएस्ट डैम है इंडिया का और वन ऑफ द हाईएस्ट है दुनिया का। तो ये क्या एक मल्टीपर्पज़ डैम है जो rock earth fill embankment dam है। तो ये भागीरथी जो नदी है टिहरी के नज़दीक उस पर है। अगर पूरी बात की जाए तो भागीरथी भिलंगना के संगम पर यह है दोस्तों। और ये एक जो ये इसका फेज वन है वो 2006 में पूरा हुआ था। तो देखिए टिहरी बांध या टिहरी विकास परियोजना का एक प्राथमिक बांध है, उत्तराखंड राज्य के टिहरी जिले में है। तो इसको क्या कहते हैं, स्वामी रामतीर्थ सागर बांध भी कहा जाता है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, स्वामी रामतीर्थ सागर बांध भी कहा जाता है। तो यह बांध कहाँ है? गंगा की सहायक नदी भागीरथी और दूसरी भिलंगना, तो इन दोनों के संगम पर टिहरी डैम बनाया गया है दोस्तों। चलिए अगला अगली बात करते हैं, घटिया बगड़ से लिपुलेख तक कटी चौहत्तर किलोमीटर की सड़क में उद्घाटन के वक्त दो पुल नहीं बने थे। एक पूरी वीडियो हमने इसके ऊपर बनाई हुई है दोस्तों, जो new road of to Lipulekh करके एक वीडियो हमारी है, आप चैनल पे देख सकते हैं, उत्तराखंड की प्लेलिस्ट में ही मिल जाएगी आपको। घटिया बगड़ से लिपुलेख तक जो पुल बी आर ओ, जो रोड बी आर ओ ने बनाई थी, जिसके बाद से ये पूरा बवाल शुरू हुआ नेपाल के साथ भी, उस पर दो पुल नहीं बने थे दोस्तों। तो ये जो दो पुल थे इसमें से एक पुल तो कुछ समय पहले बी आर ओ ने बना लिया था जो वैली ब्रिज एक बनाया था बूंदी में, उसके बारे में भी हमने करंट अफेयर में बात की थी। तो अब जो दूसरा ब्रिज था malpa में, वो भी बना लिया गया है। तो malpa में भी 120 फीट लंबा बेली ब्रिज बनकर तैयार हो गया है। बेली ब्रिज जो है वो बनाया गया है malpa में। अभी malpa के बारे में आपने अगर सुना हो तो काफ़ी बड़ा भूस्खलन यहाँ 1998 में हुआ था। तो malpa में उन्नीस सौ अट्ठानबे में बहुत भारी भूस्खलन हुआ था, जिसमें मानसरोवर यात्रा से वापस आ रहे तेरहवें दल के सभी सदस्यों के साथ 207 लोगों की मौत हो गई थी। काफ़ी बड़ा जो भूस्खलन है वो यहाँ हुआ था, आपको याद भी रखना है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। malpa का जो भूस्खलन है उस समय की राजनीति में भी काफ़ी ज़्यादा उफान पर रहा था दोस्तों। उन्नीस सौ अट्ठानबे में यहाँ भारी भूस्खलन हुआ था और 207 लोगों की यहाँ मौत हो गई थी। तो अब क्या हुआ है, malpa में भी ब्रिज बन गया, बूंदी में भी ब्रिज बन गया और इसके साथ ही क्या हुआ, तवा घाट से पिचानबे किलोमीटर दूर लिपुलेख तक की जो सड़क है वो पूरी तरीके से अब जुड़ गई है और काम करने लग गई है। तो ये है दोस्तों बेली ब्रिज, जिसको हम बेली ब्रिज कहते हैं, वो कुछ इस तरीके का होता है दोस्तों। तो बेली ब्रिज ऐसा होता है, इस तरीके से इसका कंस्ट्रक्शन होता है और बेली ब्रिज को बनाया जाता है। काफ़ी जगह आपको ऐसे ब्रिज देखने के लिए मिल जाएंगे। उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय यानी कि यूओयू ने जो अंतिम वर्ष के छात्रों की परीक्षा है वो क्या कर दी है, टाल दी गई है दोस्तों। 6 जुलाई को ये होनी थी, तो अब कोरोना की वजह से ये क्या कर दिया गया है, इसका यह फैसला लिया गया है। स्पष्ट गाइडलाइन कोई यूजीसी की नहीं आई है, तो इसीलिए जब तक कि अब अगली आदेश नहीं आते हैं यूजीसी के, तब तक जो है ये परीक्षाएं क्या की गई हैं, स्थगित कर दी गई हैं। और जैसा कि आपको पता ही है, बाकी सभी के प्रमोशन की बात चल रही थी, अंतिम वर्ष के जो छात्र हैं उन्हीं की परीक्षा कराने के लिए बारे में भी बात चल रही थी दोस्तों। बात की जाए उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय की, तो ये विश्वविद्यालय की जो स्थापना थी वो 31 अक्टूबर 2005 को हुई थी दोस्तों। इसका जो उद्देश्य था दोस्तों वो क्या था, लोकतंत्रीकरण करना था शिक्षा का, कि मैक्सिमम लोग जो हैं यहाँ तक पहुँच सकें। इन्होंने भी कहा है कि काफ़ी जो आर्मी है या फिर जो ऐसे फोर्सेस के जवान हैं वो भी क्या करते हैं, यूओयू के अंदर अपना एग्ज़ाम देते हैं। तो इसीलिए भी एक रीज़न बनाया गया है कि जो एग्ज़ाम है, जो परीक्षा है, उसे क्या किया गया है, अभी अभी के लिए फ़िलहाल स्थगित कर दिया गया है। तो उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय कहाँ है? यह हल्द्वानी में इसका हेडक्वार्टर है दोस्तों, हल्द्वानी में स्थित है। तो ये राज्य का एकमात्र मुक्त विश्वविद्यालय है, जो राज्य का, स्टेट का अपना एकमात्र विश्वविद्यालय है दोस्तों। तो ये थे आज के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स जिसके बारे में हमने डिस्कशन किया दोस्तों। आज का आपका क्वेश्चन है जो कि पार्ट थ्री में हम डिस्कस करेंगे uksssc exam के लिए। आपका क्वेश्चन है, गंगा नदी को राष्ट्रीय नदी कब घोषित किया गया था? तो गंगा नदी को राष्ट्रीय नदी कब घोषित किया? तो ये चार आपके ऑप्शन है, इसमें से आपको अपना आंसर देना है। इसके साथ ही आपको एक चीज़ और बतानी है दोस्तों, गंगा नदी जो है वो एक राष्ट्रीय नदी घोषित कर दी गई है। इसमें एक जीव पाया जाता है, जीव पाया जाता है या हम कहें एक मछली पाई जाती है, उसके बारे में भी आपको थोड़ा सा कमेंट बॉक्स में लिखना है। तो ये थे आज के सभी important current affair. Thank you, till next video.